नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल Hospital Naukri पर। दोस्तों अभी हम बात कर रहे हैं nursing administration और मैनेजमेंट के बारे में। साथ ही दोस्तों इस टॉपिक से पूछे जाने वाले ऐसे कई सारे टॉपिक और क्वेश्चन के बारे में दोस्तों जो कि आपको नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों अगर आप एक नर्स हैं और प्रिपेयर कर रहे हैं नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम के लिए, तो दोस्तों आपको nursing administration और मैनेजमेंट को अच्छे से प्रिपेयर करना चाहिए। दोस्तों अभी तक की हमारी इस सीरीज़ में हम ऑलमोस्ट सारे टॉपिक कवर कर चुके हैं, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तो दोस्तों अभी हम बात कर रहे हैं quality management और nursing audit के बारे में, यानी आज का दोस्तों जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो रहने वाला है ये दोनों ही टॉपिक, यानी कि quality management और nursing audit. अगर दोस्तों आपने अभी तक पहले की हमारी पिछली वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो दोस्तों आप हमारे चैनल पर जाकर इन सभी वीडियोस को देख सकते हैं, जिसको दोस्तों हमने डिटेल में कवर किया है। सारे टॉपिक दोस्तों यहाँ पर डिटेल्ड में कवर हैं, जिनको आप अच्छे से वहाँ पर जाकर समझ सकते हैं। आज दोस्तों हम बात करेंगे quality management और nursing audit के बारे में। तो दोस्तों अगर आप लोग भी अपने इन दोनों टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर करना चाहते हैं, इनके बारे में समझना चाहते हैं, किस तरह के क्वेश्चन दोस्तों इन टॉपिक से पूछे जाते हैं, तो दोस्तों आप इन टॉपिक को आज की इस वीडियो के थ्रू प्रिपेयर कर सकते हैं। तो देर ना करते हुए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और आगे बढ़ते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले do subscribe to the channel, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक वाले बटन को भी आप दबा दीजिए, जिससे कि आपको हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा देखें और दोस्तों आप सीखते रहें नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम के लिए। तो आइए दोस्तों हमारे इस टॉपिक को शुरू करते हैं और इन दोनों ही टॉपिक को हम समझते हैं। तो दोस्तों पहला हमारा टॉपिक है quality management. अब quality management क्या होता है दोस्तों, इसको समझते हैं डेफिनेशंस के through. Quality is defined as proper performance, यानी कि अकॉर्डिंग टू स्टैंडर्ड। हम यहाँ बात कर रहे हैं स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग, जो भी दोस्तों स्टैंडर्ड्स फॉलो किए जाते हैं नर्सिंग में, चाहे आप बात करें एन ए बी एच की या जे सी आई की। तो दोस्तों क्वालिटी क्या होता है, एक प्रॉपर परफॉर्मेंस होता है of intervention that are known to be safe, ठीक है, that are affordable and society in question and that have the ability to produce an impact on mortality, morbidity, disability और मालन्यूट्रिशन। अब ये क्या कह रही है दोस्तों डेफिनेशन, तो क्वालिटी जो है दोस्तों एक प्रॉपर परफॉर्मेंस होता है ऑफ इंटरवेंशंस, यानी कि दोस्तों जो भी आप एक्शन लेते हैं पेशेंट सेफ्टी में, पेशेंट केयर में, और वो सेफ होते हैं, ठीक है, that are affordable, जो कि अफोर्डेबल होते हैं to the society in question, यानी सोसाइटी के लिए दोस्तों वो सेफ भी होते हैं और अफोर्डेबल भी होते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर दोस्तों केयर की बात कर रहे हैं, ठीक है, and that have the ability to produce an impact, ठीक है। ऐसे दोस्तों हम बात कर रहे हैं परफॉर्मेंस की जो कि कहीं ना कहीं क्या करती है, एक इम्पैक्ट क्रिएट करती है, किस चीज़ पर, मोर्टेलिटी पर क्रिएट इम्पैक्ट करती है ये, ठीक है, मॉर्बिडिटी को कम करने का काम करती है, डिसेबिलिटी को कम करने का काम करती है और मेल न्यूट्रिशन को कम करने का ये काम करती है, ठीक है। अब मॉर्टेलिटी ज़्यादा से ज़्यादा यानी कम से कम यहाँ पर दोस्तों डेथ होनी चाहिए, मॉर्बिडिटी डिजीज़ जो है वो कम से कम होनी चाहिए सोसाइटी में, ठीक है, डिसेबिलिटी कम से कम होनी चाहिए सोसाइटी में, और मेल न्यूट्रिशन यानी कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होना चाहिए जिसे न्यूट्रिशन प्रॉपरली ना मिलते हों। तो इन सभी चीज़ों को ओवरऑल दोस्तों अगर हम फोकस में लेकर आएँ, इन सभी रिक्वायरमेंट को पूरा करने को दोस्तों हम कह सकते हैं क्वालिटी, ठीक है, quality management. तो ये हो गया दोस्तों आपका quality management. I hope आपको ये दोस्तों डेफिनेशन समझ में आ गया होगा quality management क्या होता है। तो इस तरह से दोस्तों आप quality management को समझ सकते हैं। आगे आप देखते हैं दोस्तों quality management के बारे में और भी बताया गया है। अब quality management के बारे में और क्या इन्फॉर्मेशन दोस्तों मिलता है, तो quality management can be considered to have four main component, ठीक है। अब इसमें चार मेन कंपोनेंट आपको देखने को मिलते हैं, क्या क्या हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं क्वालिटी प्लानिंग, ठीक है, क्वालिटी कंट्रोल, क्वालिटी अश्योरेंस और क्वालिटी इंप्रूवमेंट। यानी कि quality management में दोस्तों चार मेन फंक्शन आपको देख सकते हैं, ठीक है, देखने को मिलते हैं। एक क्वालिटी प्लानिंग, यानी कि हम प्लानिंग करें कि हमारी जो सर्विसेज हैं उनमें क्वालिटी हो। क्वालिटी कंट्रोल, हमारी जो क्वालिटी है दोस्तों वो नीचे नहीं जानी चाहिए, क्वालिटी हमारी ऊपर ही जानी चाहिए, ठीक है, यानी कि there should not be a dip. अब कई बार क्या होता है क्वालिटी में डिप आपको देखने को मिलता है जब समय थोड़ा निकल जाता है, यानी अर्ली ऑन दोस्तों आपका कहीं ना कहीं क्वालिटी बहुत अच्छा होता है, लेकिन जब आप इस्टेब्लिश हो जाते हैं दोस्तों तो आपका जो क्वालिटी है कहीं ना कहीं वो डाउन हो जाता है, ठीक है। तो वो क्या होता है, आपका क्वालिटी नीचे जाता है, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। क्वालिटी कंट्रोल यहाँ पर आपको प्रॉपरली देखने को मिलना चाहिए। तो वो हो गया आपका क्वालिटी कंट्रोल। क्वालिटी अश्योरेंस यानी कि जो भी यहाँ पर आता है, यानी कि जो भी ट्रीटमेंट के लिए आता है उसे ये अश्योरेंस होना चाहिए कि इससे अच्छा ट्रीटमेंट मुझे कहीं पर भी या इससे अच्छी केयर मुझे कहीं पर भी नहीं मिलेगी। That is quality assurance, यानी कि आप एक अश्योरेंस देते हैं सामने वाले व्यक्ति को कि यहाँ से बेटर आपको आउटकम कहीं और नहीं मिलेंगे। और लास्ट में आ जाता है आपका क्वालिटी इंप्रूवमेंट, यानी कि जो क्वालिटी पर अभी हम हैं, मान लीजिए यहाँ पर लेवल है, ठीक है, एक दो तीन चार, अब ये चार लेवल हैं, तो मान लीजिए अगर आप इस लेवल पर हैं तो आपका जो लेवल है दोस्तों वो नीचे नहीं आना चाहिए, आपका लेवल कैसा होना चाहिए, आपका लेवल ऊपर जाना चाहिए। So that is quality improvement, ठीक है। तो क्वालिटी इंप्रूवमेंट यहाँ पर आपका फोकस होना चाहिए, हमेशा क्वालिटी आपकी बेटर होनी चाहिए। सो आप इस तरीके से समझ सकते हैं चारों फंक्शन को, ठीक है। अब आगे क्या है दोस्तों, अगली लाइन में बोला गया है quality management uses quality assurance and quality control of processes as well as product to achieve more consistent quality, ठीक है। अब क्वालिटी कंट्रोल क्या करता है दोस्तों, तो ये अश्योरेंस, क्वालिटी अश्योरेंस और क्वालिटी कंट्रोल प्रोसेसेस को फॉलो करता है। इसके अलावा दोस्तों ऐसे प्रोडक्ट को ये फॉलो करता है जिससे कि कंसिस्टेंट क्वालिटी को अचीव किया जा सके, यानी जो क्वालिटी है वो कंसिस्टेंट एटलीस्ट बनी रहे, ठीक है, नीचे ना जाए ऊपर ना जाए बट बनी रहे।
तो इस चीज़ को दोस्तों फोकस करने के लिए यहाँ पर, यहाँ पर जो है वो क्वालिटी कंट्रोल प्रोसेसेस को फॉलो किया जाता है। तो यहाँ तक I guess दोस्तों आप सभी को क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पर ये quality management क्या होता है, इसके क्या फंक्शन होते हैं और ये किस तरीके से काम करता है। आगे बात करते हैं दोस्तों हमारे कुछ और टॉपिक के बारे में। आगे दोस्तों आ जाते हैं हमारे प्रिंसिपल ऑफ quality management. ठीक है, अब क्या क्या प्रिंसिपल होते हैं दोस्तों quality management के, तो कस्टमर फोकस, लीडरशिप, ठीक है, involvement of people, process approach, किस तरीके से हम अप्रोच करते हैं प्रोसेसेस को, system approach to management, system की क्या अप्रोच है, सिस्टम किस तरीके से देखता है मैनेजमेंट को, कॉन्टिनेंटल सॉरी कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट, आपकी इंप्रूवमेंट जो है वो लगातार है या नहीं है, factual approach to decision making, यानी फैक्ट के बेसिस पर आप डिसीजन ले रहे हैं या सिर्फ ऐसे ही आ, आपको लगा आपने डिसीजन ले लिया, या किसी और you know administration में किसी को लगा तो उन्होंने कुछ डिसीजन ले लिया। और म्यूचुअली बेनिफिशियल सप्लाई रिलेशन यहाँ पर होना चाहिए, जहाँ से आप अपना जो भी रिक्वायरमेंट है, जो भी इन्वेंट्री के लिए दोस्तों आपको स्टॉक की रिक्वायरमेंट है, तो वहाँ पर आपका सप्लायर से कितनी अच्छी रिलेशन है, तो वो चीज़ पर दोस्तों आप फोकस करते हैं। तो ओवरऑल यहाँ पर दोस्तों आपको ये quality management प्रिंसिपल आपको देखने को मिलते हैं, जो कि कहीं ना कहीं क्वालिटी के लिए ज़रूरी होते हैं। इन सभी जो भी दोस्तों प्रिंसिपल हैं इनको टिक करना, तो इनको जब आप टिक करेंगे तो आपका क्वालिटी जो है वो अच्छा रहेगा। तो आगे दोस्तों इसको टॉपिक को I hope आप समझ में आ गया होगा आपको। आगे हम बात करते हैं दोस्तों अगले टॉपिक के ऊपर। अगला क्या है topic, approaches for a quality assurance programme. कौन कौन सी अप्रोचेज होती हैं दोस्तों, तो चार अप्रोचेज आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। कौन कौन सी अप्रोचेज देखने को मिलती हैं, तो जैसे आप बात करें क्रेडेन सॉरी क्रेडेंशियलिंग यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, लाइसेंसर, अक्रेडिटेशन और सर्टिफिकेशन। अब क्रेडेंशियलिंग, लाइसेंसर, अक्रेडिटेशन और सर्टिफिकेशन क्या होता है, इनको ऑल्दो हम दोस्तों आगे की स्लाइड में समझने वाले हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर शॉर्ट में हम इनको समझते हैं। क्रेडेंशियल यानी कि जो भी वर्किंग के लिए आ रहा है, क्या वो जॉब के लिए केपेबल है, या वो क्या वो जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल कर रहा है या नहीं कर रहा है, या ऐसे ही आपने बस उस व्यक्ति को हायर कर लिया या उसको वहाँ पर वो ऑप्शन दे दिया, वो अपॉर्चुनिटी दे दी जो कि वो डिजर्व नहीं करता था, that is credentialing. अब चाहे आप ये बात करें किसी पर्सन के लिए, ठीक है, किसी पर्सन के लिए भी हो सकता है और किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी हो सकता है, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन भी कहीं ना कहीं क्रेडेंशियल होती हैं, सारी ऑर्गेनाइजेशन क्रेडेंशियल नहीं होती हैं, ठीक है। तो वो आपको क्रेडेंशियलिंग देखना होगा कि आप ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे हैं या फिर किसी पर्सन की बात कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही अगर आप बात करें दोस्तों लाइसेंसर की, क्या आपके पास लाइसेंस है उस चीज़ को परफॉर्म करने का, यानी कि जो भी मान लीजिए केयर सेंटर्स हैं, क्या उनके पास लाइसेंस है उस चीज़ को परफॉर्म करने का, सो that is आपका हो गया लाइसेंसर, ठीक है। अक्रेडिटेशन, क्या आपके पास सर्टिफिकेशन है, अक्रेडिटेशन है, मान्यता आपको प्राप्त है किसी भी गवर्नमेंटल बॉडी या किसी रिकॉग्नाइज्ड बॉडी से जो कि आपको अक्रेडिटेशन प्रोवाइड करता हो, तो वो भी इंपॉर्टेंट होता है। क्या आपके पास सर्टिफिकेशन है उस चीज़ को परफॉर्म करने का। तो दोस्तों ये अप्रोचेज आपको देखनी होती हैं क्वालिटी एश्योरेंस के लिए, क्योंकि क्वालिटी कहीं ना कहीं इन चारों चीज़ों पर डिपेंड करती है, रिलाई करती है। जैसे अगर आप देखें ज़्यादातर जो आजकल हॉस्पिटल्स हैं वो क्या करते हैं, अक्रेडिटेशन कराते हैं, क्योंकि उन्हें पता है अक्रेडिटेशन से ही वो क्वालिटी एश्योरेंस को, यानी जो क्वालिटी जो उनका टारगेट है उसको वो अचीव कर सकते हैं। विदाउट अक्रेडिटेशन, विदाउट स्टैंडर्ड को फॉलो किए कहीं ना कहीं आपको आइडिया नहीं होता है कि आपको किस तरीके से, लाइक एक अक्रेडिटेशन क्या करते हैं, अक्रेडिटेशन आपको हेल्प करता है कि आपको एक सिस्टमेटिक वे में मूव करने में। अगर अक्रेडिटेशन नहीं होता है तो कहीं ना कहीं आप सिस्टमेटिकली मूव नहीं कर पाते हैं, आपका मूवमेंट कुछ तरीके से ऐसा होता है, आप ऐसे गए फिर ऐसे आ गए, फिर ऐसे चले गए, फिर ऐसे गए, फिर ऐसे आ गए, फिर ऐसे चले गए। सो अक्रेडिटेशन से क्या होता है, आपको एक प्रॉपर मेथड मिलता है, यानी कि एक सीधा लाइन आप ड्रॉ कर सकते हैं, that is accreditation. या फिर अक्रेडिटेशन को आप इस तरीके से भी देख सकते हैं, यानी कि नीचे से आप ऊपर की तरफ ग्रो करना शुरू करते हैं, सो that is accreditation. तो इस तरीके से दोस्तों अक्रेडिटेशन आपको हेल्प करता है आगे अपनी क्वालिटी सर्विसेज को इम्प्रूव करने में। अब इन चारों टॉपिक को दोस्तों वन बाय वन हम समझते हैं कि ये क्या है और किस तरीके से ये काम करते हैं। सबसे पहला टॉपिक आ जाता है दोस्तों क्रेडेंशियलिंग, ठीक है। अब क्रेडेंशियलिंग क्या होता है, तो credential refers to type of designation, ठीक है, अवार्ड, स्टेटस, रिकग्निशन और सील ऑफ अप्रूवल, ठीक है, टू the individual और organisation. It is the formal organisation and establishing qualification of licensed individual, ठीक है। क्रेडेंशियलिंग क्या किस ओर इशारा करता है, किस ओर संकेत करता है दोस्तों, तो डेजिग्नेशन की ओर, यानी क्रेडेंशियलिंग में आपको व्यक्ति का डेजिग्नेशन क्या है, व्यक्ति को क्या अवार्ड मिले हैं, व्यक्ति को क्या स्टेटस मिला है, कितनी रिकग्निशन उसको मिली है, उसकी रिकग्निशन क्या है, और seal of approval. Seal of approval से क्या मतलब है दोस्तों कि किस लेवल तक वो व्यक्ति या वो ऑर्गेनाइजेशन अप्रूव्ड है, ठीक है। अब जैसा कि अगले सेंटेंस में बोला गया है, ये इंडिविजुअल और ऑर्गेनाइजेशन दोनों के लिए ही मैटर करता है, यानी कि चाहे आप किसी व्यक्ति की बात करें या फिर किसी संस्था की बात करें, दोनों के लिए दोस्तों क्रेडेंशियलिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि उसकी डेजिग्नेशन क्या है, उसको क्या अवार्ड मिले हैं, उसका क्या स्टेटस है, क्या रिकग्निशन है, यानी कि कहाँ से मान्यता प्राप्त है, कहाँ से किस तरीके से वो रन कर रहे हैं या किस बेसिस पर वो उस जॉब को परफॉर्म कर रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें आपकी क्रेडेंशियलिंग में आ जाती हैं। It is the formal recognition and establishing qualification of licensed individual, ठीक है। तो ये क्या होता है, एक फॉर्मल रीऑर्गेनाइजेशन होता है किसी भी चीज़ का, साथ ही साथ यहाँ पर एक क्वालिफिकेशन सेट की जाती है लाइसेंस के लिए, यानी कि आपके पास उस चीज़ के लिए लाइसेंस है या नहीं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आप देखते हैं क्रेडेंशियलिंग में। ये I hope दोस्तों क्रेडेंशियलिंग आपको क्लियर हो गया होगा क्या होता है। आगे अगर हम बात करें तो दोस्तों आगे हम बात करते हैं लाइसेंसर के बारे में। अब लाइसेंसर क्या होता है, तो it is granting permission to the individual for the entry and exit from a particular profession. Licensure helps to ensure the quality professional practice. अब लाइसेंसर क्या होता है सिंपल टर्म में, वैसे तो आप समझ ही गए होंगे कि लाइसेंस आपके पास है या नहीं है, उसी को हम लाइसेंसर बोलते हैं। बट दोस्तों अगर हम इसको एक डिफाइनिंग वे में अगर हम देखें या डिफाइन आप कैसे करोगे इसे, तो ये एक तरीके की परमिशन आपको दी जाती है किसी भी प्रोफेशन में एंटर करने के लिए और किसी भी प्रोफेशन से निकलने के लिए, ठीक है। उसके अलावा लाइसेंस क्या करता है, हेल्प करता है इंश्योर करने में क्वालिटी प्रोफेशनल प्रैक्टिसेस में, यानी कि अगर आपके पास लाइसेंस है तो कहीं ना कहीं आपकी जो परफॉर्मेंस होगी, आपकी जो प्रैक्टिसेस होंगी, उसमें क्वालिटी आपको देखने को मिलेगी। क्योंकि लाइसेंस जो है कहीं ना कहीं जब आप किसी चीज़ को कर कर आए हैं, आपने वहाँ पर प्रूव किया होता है खुद को, आपने कई चीज़ों को प्रैक्टिस किया होता है, कहीं ना कहीं आपने एक वो आप बोल सकते हैं कि आपने अपना जो है जो आपका डेडिकेशन है या जो आपने रिजल्ट प्रोवाइड किए उसके बेसिस पर ही आपको लाइसेंस मिला होता है। तो ये आपके लिए क्वालिटी प्रोफेशन का काम करता है या क्वालिटी आपको देखने को मिलती है आपके वर्किंग में। सो that is licensure. आगे दोस्तों अगर हम बात करें सर्टिफिकेशन क्या होता है, इसमें एक टॉपिक मिसिंग है। ओके, नेक्स्ट टॉपिक की अगर हम बात करें तो अक्रेडिटेशन क्या होता है। तो दोस्तों accreditation is a process in which certification of competency, ठीक है। अब क्या बात हो रही है, सर्टिफिकेशन ऑफ कॉम्पिटेंसी, अथॉरिटी और credibility is awarded to an agency और ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। Agencies physical structure, organisational structure and personal qualifications are assessed. The aim of accreditation is to encourage organisational development, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हैं N A B H and N A A C. अब इसको अगर हम सम अप करें तो ये क्या कहने की कोशिश कर रहा है, तो दोस्तों अक्रेडिटेशन क्या होता है, एक प्रोसेस होता है सर्टिफिकेशन ऑफ कॉम्पिटेंसी, यानी कि आप कितने कॉम्पिटेंट हैं किसी भी चीज़ को करने के लिए। साथ ही साथ आपको एक अथॉरिटी प्रोवाइड की जाती है, आपकी क्रेडिबिलिटी चेक की जाती है और आपको फिर बाद में एक अवार्ड दिया जाता है अक्रेडिटेशन के तौर पर। अब ये अवार्ड किसे दिया जाता है, ये अवार्ड दिया जाता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन या फिर एजेंसी को। फॉर एग्जाम्पल अगर जैसे ज़्यादातर आप बात करें हॉस्पिटल NABH accreditation कराते हैं, तो दोस्तों एक हॉस्पिटल के तौर पर क्या आप कॉम्पिटेंट हैं, लाइक अगर मान लीजिए आप कुछ एक डिफरेंट लेवल की सर्जरीज अगर आप करते हैं, ठीक है, मान लीजिए आप हार्ट ट्रांसप्लांट करते हैं, तो क्या आप हार्ट ट्रांसप्लांट करने के लिए कॉम्पिटेंट हैं, आपके पास वो स्टाफ है जो कि प्रॉपरली कॉम्पिटेंट कॉम्पिट सॉरी कॉम्पिटेंसी के साथ में दोस्तों उस सर्जरी को परफॉर्म कर सकता है, क्या आपके पास अथॉरिटी है उस सर्जरी को करने की, क्या आपके पास क्रेडिबिलिटी है, यानी कि दोस्तों क्या आपके पास वो एम्प्लॉयज़ हैं, वो फिजिशियन हैं जो कि उसको अच्छे से कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ों को असेस करने के बाद आपको ये एक रिवॉर्ड के तौर पर दोस्तों अक्रेडिटेशन दिया जाता है। उसके अलावा इसमें देखा जाता है एजेंसी का फिजिकल स्ट्रक्चर कैसा है, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर कैसा है और पर्सनल क्वालिफिकेशन जो है दोस्तों उनको असेस किया जाता है। यानी कि फिजिकल स्ट्रक्चर से दोस्तों यहाँ पर हमारा मतलब है जो एक बिल्डिंग है दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन का, वो बिल्डिंग कैसा है, क्या वो वहाँ पर सभी चीज़ें हैं जो होनी चाहिए, लाइक फॉर एग्जांपल जो भी डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं वो डिफरेंट डिपार्टमेंट वहाँ पर मौजूद हैं या नहीं है, या ऐसा हो सकता है कि आपने किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट को अभी बनवाया ही नहीं है हॉस्पिटल में और आप ऐसे ही काम चला रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें वहाँ पर असेस की जाती हैं। ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर से मतलब है यहाँ पर जो एक ऑर्गेनाइजेशनल चेन होता है, यानी कि टॉप लेवल से आपका लोअर लेवल, ठीक है। तो टॉप से लोअर में दोस्तों जब आप बात करते हैं तो क्या वो लेवल आपका पूरा है, हर लेवल पे आपके पास जो लोग होने चाहिए क्या वो लोग आपके पास हैं, या आप ऐसे ही एक व्यक्ति से कई सारे काम करा रहे हैं और आपका काम जो है वो प्रॉपरली नहीं चल रहा है। उसके अलावा पर्सनल क्वालिफिकेशन जो है वो चेक की जाती है, यानी कि आपके यहाँ जो लोग जॉब कर रहे हैं क्या उनकी क्वालिफिकेशन वो है जो वो जॉब कर रहे हैं या वो अपनी क्वालिफिकेशन से ज़्यादा वाला जॉब कर रहे हैं। जैसे कि कई बार क्या होता है कि जैसे मान लीजिए एम बी बी एस या बी एम एस की डिग्री नहीं है लेकिन फिर भी उनसे वो काम कराया जा रहा है, या फार्मेसी में जो व्यक्ति बैठ रहा है उसके पास फार्मेसी की डिग्री नहीं है, उसको बस आइडिया है तो वो वहाँ पर काम कर रहा है, तो वो क्वालिफिकेशन भी वहाँ पर असेस की जाती हैं। तो ये दोस्तों सारी चीज़ें यहाँ पर असेस की जाती हैं। अब एम क्या होता है अक्रेडिटेशन का? The aim of accreditation is to encourage organisational development, यानी कि इसका जो एम होता है कि ऑर्गेनाइजेशनल है उसका डेवलपमेंट हो सके, वो और अच्छे से ग्रो करे और अच्छे से फंक्शन करे। दोस्तों ये सभी चीज़ें कहीं ना कहीं फोकस करती हैं, या इन सभी चीज़ों का जो एम होता है वो होता है अक्रेडिटेशन से। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों एन ए बी एच और एन ए ए सी को आप देख सकते हैं, ठीक है, जो कि अक्रेडिटेशन देते हैं हॉस्पिटल, यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूट को। तो ये दोस्तों अभी तक आपको समझ में आ गया होगा अक्रेडिटेशन क्या होता है। अगर आपके मन में किसी भी तरीके का डाउट है दोस्तों तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आगे दोस्तों बात करते हैं हमारे अगले टॉपिक के बारे में जो कि है हमारा सर्टिफिकेशन। सर्टिफिकेशन क्या होता है दोस्तों? It is a process of providing with an official document attesting to as status और लेवल ऑफ अचीवमेंट। यानी कि दोस्तों जब आप अपनी जो भी क्रेडिबिलिटी है या जो भी दोस्तों आपको एक सबमिट करना होते हैं डॉक्यूमेंट्स या जो भी रिक्वायरमेंट है उन्हें पूरा करना होता है, तो दोस्तों उसके बाद एक आपको सर्टिफिकेशन प्रोवाइड किया जाता है। सर्टिफिकेशन का मतलब होता है दोस्तों एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट जो कि आपको प्रोवाइड किया जाता है एक स्टेटस के तौर पर या फिर लेवल ऑफ अचीवमेंट के तौर पर। जैसे अक्रेडिटेशन जब आप उसकी सारी प्रोसेसेस को कंप्लीट कर लेते हैं तो दोस्तों आपको एन ए बी एच का सर्टिफिकेशन प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। तो वो तभी दिया जाता है जब आप उसको पूरी तरीके से प्रॉपर फॉलो कर लेते हैं और सभी जो अपनी रिक्वायरमेंट है उनको फुलफिल करके उनको सबमिट कर देते हैं। तो एक डॉक्यूमेंट आपको मिल जाता है ऑफिशियली जो कि कहीं ना कहीं एक स्टेटस का काम करता है और एक लेवल ऑफ अचीवमेंट का काम करता है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन आप बोल सकते हैं, ट्रेड सर्टिफिकेशन या फिर जो अक्रेडिटेशन सर्टिफिकेट होता है उसको भी यहाँ पर आप काउंट कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों क्वालिटी एश्योरेंस मेथड के बारे में। क्वालिटी एश्योरेंस मेथड क्या होता है दोस्तों, तो इसमें आपको सबसे पहले देखने को मिलता है पीयर रिव्यू। पीयर रिव्यू क्या होता है दोस्तों, तो पीयर रिव्यू को पहले हम समझ लेते हैं, फिर आगे हम इसके बारे में और बात करते हैं। तो it means quality of work और a product is cross checked, ठीक है, by the members of same professional group peers, ठीक है। Peers can identify errors और problem fastly and easily than any other one and can be corrected, ठीक है। Standards can be classified and formulated according to frames of references used for setting and evaluating nursing care services, ठीक है। अब ये क्या कह रहा है, पीयर रिव्यू क्या होता है। पीयर का मतलब होता है दोस्तों एक ऐसा व्यक्ति जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हो या कि जो कि बहुत ज़्यादा नॉलेज रखता हो, ठीक है। ऐसे व्यक्ति को हम बोलते हैं पीयर, ठीक है। अब ये डेफिनेशन क्या कहने की कोशिश कर रहा है, तो it means quality of work और प्रोडक्ट is cross checked, यानी कि जो भी काम किया जाता है या जो भी प्रोडक्ट है उसको दोबारा से चेक किया जाता है कि वो गलत तो नहीं है। और वो कौन करता है दोस्तों, members of same professional group, यानी कि उसी ग्रुप के मेंबर करते हैं। लेकिन वो मेंबर कहीं ना कहीं आप बोल सकते हैं उनकी नॉलेज जो है दोस्तों वो ज़्यादा होती है एक जनरल या एक ऑर्डिनरी मेंबर से, या फिर वो बहुत लंबे समय से काम कर रहे होते हैं, कुछ भी वजह हो सकती है वहाँ पर, ठीक है। पीयर क्या करते हैं, कैन आइडेंटिफाई एरर्स, यानी कि अगर कोई भी गलती होती है तो वो उस एरर या प्रॉब्लम को बहुत जल्दी से फाइंड आउट कर लेते हैं, उन्हें पता चल जाता है कि इसमें ये गलती है, ठीक है। और बहुत जल्दी वो क्या करते हैं, उस चीज़ को करेक्ट कर देते हैं faster than any other one, यानी कि क्योंकि उन्हें नॉलेज उस चीज़ की बहुत अच्छी है। तो एक जो नया बंदा है, जो नया व्यक्ति है जिसने अभी अभी ज्वाइन किया है, हो सकता है वो उस चीज़ को पिक ना कर पाए, उस एरर को वो पिक ना कर पाए, लेकिन जो पुराना व्यक्ति है जो बहुत लंबे समय से काम कर रहा है या जिसकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा है, तो उस व्यक्ति को एरर्स को पिक करने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। वो दूर से देख के एरर को पिक कर लेते हैं, फिर उसको तुरंत ही क्या कर देते हैं, उसको वो करेक्ट भी कर देते हैं। तो ये चीज़ होता है दोस्तों, इसको हम बोलते हैं पीयर रिव्यू, ठीक है। अब यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन में आपको कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति ज़रूर मिलता है जो कि आपके काम को क्रॉस चेक करता है या आपके काम को कहीं ना कहीं असेस करते हैं, जिससे कि उन्हें पता चल सके वहाँ पर कोई एरर तो नहीं है या फिर आपने कोई मिस्टेक तो नहीं कर दी है, ठीक है।
Standards can be classified and formulated according to frames of references used for setting and evaluating nursing care services. ठीक है, स्टैंडर्ड क्या है दोस्तों, उनको आप फॉर्मुलेट कर सकते हैं, उनको बना सकते हैं according to frames of references. References के अकॉर्डिंग दोस्तों आप जो है स्टैंडर्ड को फॉर्मुलेट कर सकते हैं, उसे बना सकते हैं, जो कि कहीं ना कहीं यूजफुल होते हैं evaluating in nursing care services. यानी कि नर्सिंग केयर सर्विसेज को अगर आप इवेल्युएट करना चाहते हैं तो आप जो भी स्टैंडर्ड है उनको फॉर्मुलेट कर सकते हैं according to frames of references. यानी कि जो भी रेफरेंसेज आपको मिलते हैं, जो भी गाइडलाइंस या स्टैंडर्ड आप फॉलो करते हैं, उनके अकॉर्डिंग दोस्तों आप उन्हें मॉडिफाई कर सकते हैं या फॉर्मुलेट कर सकते हैं नर्सिंग केयर सर्विसेज को असेस करने के लिए। तो ये इसका हो जाता है दोस्तों मीनिंग। आगे आ जाता है दोस्तों हमारा स्ट्रक्चर स्टैंडर्ड। ठीक है, स्ट्रक्चर स्टैंडर्ड क्या होता है इसको समझ लेते हैं। A structural standard involves the setup of the institution. ठीक है, सेटअप ऑफ द इंस्टीट्यूशन यानी बिल्डिंग की बात हो रही है। They refer to the organisational structure in which nursing is implemented. यहाँ पर दोस्तों उस बिल्डिंग की बात हो रही है जहां पर नर्सिंग प्रैक्टिसेस की जाती हैं। In this it will measure whether the structure is adequate, reliable and desirable. ठीक है, अब स्ट्रक्चरल स्टैंडर्ड में क्या चेक किया जाता है, यहाँ पर ये चेक किया जाता है कि जिस भी बिल्डिंग में या जिस भी जगह पर, अब वो कोई भी केयर सेंटर हो सकता है, हॉस्पिटल हो सकता है, कोई you know एक छोटा केयर सेंटर हो सकता है, एस एच ओ जिसे हम बोलते हैं, small small health care centre जो होते हैं दोस्तों वो हो सकता है, कोई क्लिनिक हो सकता है, पॉली क्लिनिक हो सकता है, ठीक है, या फिर कोई बड़ा हॉस्पिटल भी हो सकता है। तो वहाँ पर क्या किया जाता है दोस्तों, उसको जो है ये चेक किया जाता है कि वो एडिक्वेट है, यानी कि वो काफ़ी है उस चीज़ को करने के लिए, यानी नर्सिंग सर्विसेज को, नर्सिंग प्रैक्टिसेस को करने के लिए क्या वो स्ट्रक्चर काफ़ी है, वहाँ पर सभी ये इतनी जगह है, इतनी वहाँ पर फैसिलिटी है कि वहाँ पर आप नर्सिंग प्रैक्टिसेस को कर सकते हैं, क्या वो रिलायबल है, उस पर आप निर्भर कर सकते हैं, उस पर आप भरोसा कर सकते हैं, और क्या वो डिज़ायरेबल है, यानी कि क्या आप वहाँ पर काम करना चाहोगे। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों देखी जाती हैं जिससे कि आप मेजर कर पाएँ कि वो स्ट्रक्चरल स्टैंडर्ड वहाँ पर फॉलो हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। तो सिंपल टर्म में अगर आप बोलो स्ट्रक्चर स्टैंडर्ड क्या होता है, तो एक स्ट्रक्चरल स्टैंडर्ड क्या होता है दोस्तों, उसमें आपको सेटअप देखने को मिलता है ऑफ इंस्टीट्यूशन, यानी जहाँ पर प्रैक्टिस की जाती है। They refer to the organisational structure, ठीक है, in which nursing is implemented, यानी वो जगह जहाँ पर नर्सिंग की प्रैक्टिस की जाती है। In this it will measure whether the structure is adequate, reliable and desirable. तो ये तीन चीज़ें दोस्तों देखी जाती हैं जब आप बात करते हैं स्ट्रक्चर स्टैंडर्ड के बारे में। तो ये I hope दोस्तों स्टैंडर्ड सॉरी स्ट्रक्चर स्टैंडर्ड क्या होता है ये आपको क्लियर हो गया होगा और किस तरीके से दोस्तों इसको आप डिफाइन कर सकते हैं।
अगला टॉपिक है दोस्तों प्रोसेस स्टैंडर्ड। प्रोसेस स्टैंडर्ड क्या होता है? Process standard describe the behaviours of the nurse at the desired level of performance. ठीक है, अब process standard involve the activities concerned with delivering patient care. अब प्रोसेस स्टैंडर्ड क्या होता है दोस्तों? डिस्क्राइब करता है कि कैसा बिहेवियर है नर्सेस का, ठीक है, at the desired level of performance, यानी कि जहां पर उनसे एक्सपेक्टेड होता है कि वो वहां पर काम करें, वहां पर हमें रिजल्ट दें, तो वहां पर उनका बिहेवियर कैसा है, ठीक है, लेवल ऑफ परफॉर्मेंस कैसा है जो कि हम उनसे एक्सपेक्ट करते हैं। अब प्रोसेस स्टैंडर्ड इन्वॉल्व, ठीक है, प्रोसेस स्टैंडर्ड में क्या देखने को मिलता है आपको? Activities concerned with delivering patient care, यानी कि वो एक्टिविटीज़ वहाँ पर देखी जाती हैं जो कि पेशेंट केयर में ज़रूरी होती हैं, पेशेंट केयर के लिए ज़रूरी होती हैं, तो उन स्टैंडर्ड्स को या उन एक्टिविटीज़ को इन्वॉल्व किया जाता है प्रोसेस स्टैंडर्ड में। साथ ही साथ उनके लेवल ऑफ परफॉर्मेंस को भी चेक किया जाता है कि वो क्या डिलीवर कर पा रही हैं उस केयर को या उस लेवल ऑफ परफॉर्मेंस को जो हम उनसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं या वो उसको प्रॉपरली नहीं कर पा रही हैं। तो ये दोस्तों जो प्रोसेस होता है वो आपको देखने को मिलता है प्रोसेस स्टैंडर्ड में। तो ये भी सिंपल है दोस्तों, यहाँ पर इतना टिपिकल नहीं है समझने के लिए कि प्रोसेस ऑफ स्टैंडर्ड क्या होता है, ठीक है। बेसिकली यहाँ पर परफॉर्मेंस को आपको इवेल्युएट करने के लिए, आपसे ये देखने के लिए कि आप परफॉर्म कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, वहाँ पर दोस्तों प्रोसेस स्टैंडर्ड को देखा जाता है। इसके बाद आ जाता है दोस्तों आपका आउटकम स्टैंडर्ड। आउटकम स्टैंडर्ड क्या होता है? Outcome standard refers to the description of the result of nursing activity in terms of the change that occurs in the patient. ठीक है, this change may be due to nursing care, medical care और as a result of variety of services offered to the patient. Outcome standard reflect the effectiveness and result rather than the process of giving care. ठीक है, सिंपल टर्म में इसको समझ लेते हैं क्या है ये, क्या कहने का मतलब है। आउटकम स्टैंडर्ड जो है दोस्तों वो इशारा करते हैं जो भी डिस्क्रिप्शन होता है रिजल्ट का, यानी कि क्या रिजल्ट है नर्सिंग एक्टिविटीज़ का। आप किस तरीके से आप देखते हैं उस चीज़ को, change that occur in the patient, यानी मान लीजिए एक नर्स के तौर पर आपको कुछ पेशेंट हैं जिनको आपको केयर करना है। अब पेशेंट में जो भी चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है, पेशेंट में जो भी चेंजेस आप देख रहे हैं उन चेंजेस के बेसिस पर दोस्तों यहाँ पर देखा जाता है कि आपका जो नर्सिंग है वो किस तरीके से आउटकम दे रहा है। This change may be due to, अब ये चेंज ऐसा नहीं कि आपकी वजह से ही हो रहा है, ठीक है, हो सकता है पेशेंट की कंडीशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो या पेशेंट उस कंडीशन में ही ना हो कि वो रिकवर कर सके, लेकिन क्योंकि आपको दोस्तों वो पेशेंट अलॉट किया गया है या कहीं ना कहीं आप बोल सकते हैं आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है एक पेशेंट की या पेशेंट ऑफ ग्रुप्स की, तो वहाँ पर कहीं ना कहीं आप भी उस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल रहते हैं।
तो अगली लाइन में क्या बोला गया दोस्तों, this change may be due to nursing care, ठीक है, हो सकता है नर्सिंग केयर की वजह से वो चेंज हो। अब वो चेंज कैसा भी हो सकता है, ठीक है, चेंज से हमारा मतलब ये नहीं कि वो चेंज नेगेटिव ही होगा, पेशेंट की जो हालत है वो डिटीरियोरेट हो रही है, हो सकता है पेशेंट का जो हेल्थ है वो अच्छा हो रहा हो आपकी केयर के चलते, ठीक है, तो दोनों चीज़ें यहाँ पर हो सकती हैं, तो वो दोनों चीज़ें आपको यहाँ पर देखनी होंगी, ठीक है। तो ये क्या कह रहे हैं, the change may be due to nursing care की वजह से वो चेंज हो सकता है, मेडिकल केयर की वजह से वो चेंज हो सकता है, या फिर as a result of variety of services, ठीक है, या फिर कई सारी सर्विसेज क्योंकि उसको दी गई हैं उसकी वजह से उसके अंदर वो चेंज हो रहा हो। अगेन यहाँ पर हम ये नहीं कह रहे हैं कि वो चेंज नेगेटिव होगा, यहाँ पर बात हो रही है चेंज की, चाहे वो पॉजिटिव हो या वो नेगेटिव हो। तो इस चीज़ के देख तो आ, इस चीज़ को देखा जाता है कि चेंज जो है पेशेंट में वो किस चीज़ के चलते हो रहा है। उसके अलावा जो आउटकम है दोस्तों, आउटकम स्टैंडर्ड क्या करते हैं, रिफ्लेक्ट करते हैं effectiveness and result rather than the process of giving care, ठीक है। तो आउटकम स्टैंडर्ड का बेसिकली मकसद क्या होता है, इफेक्टिवनेस को चेक करना होता है और रिजल्ट को चेक करना होता है, रादर देन कि क्या प्रोसेस आप अपना रहे हैं केयर के लिए, ठीक है। यानी कि जो भी प्रोसेस आप अपना रहे हो, जो भी सही प्रोसेस हो जिसको भी आप कर रहे हो, लेकिन उसका रिजल्ट क्या निकल कर आ रहा है और वो कितनी ज़्यादा इफेक्टिव है आउटकम को लाने में या पेशेंट के केयर में, इस चीज़ को दोस्तों देखा जाता है आउटकम स्टैंडर्ड से। तो आउटकम स्टैंडर्ड का बेसिकली पर्पस क्या होता है, आपकी जो भी रिजल्ट हैं जो आप लेकर आ रहे हैं उसको इवेल्युएट करना कि रिजल्ट आपके जो भी हैं वो अच्छे आ रहे हैं, यानी कि ऊपर आपकी परफॉर्मेंस जा रही है, आपकी परफॉर्मेंस नीचे आ रही है, इसको इवेल्युएट करने के लिए दोस्तों आउटकम स्टैंडर्ड को देखा जाता है। तो I guess outcome standard भी दोस्तों आपका ये क्लियर हो गया होगा टॉपिक कि किस तरीके से आउटकम स्टैंडर्ड का यूज़ किया जाता है और कैसे दोस्तों आप इसका यूज़ कर सकते हैं। आगे दोस्तों बात करते हैं कुछ और टॉपिक के बारे में। अगला हमारा टॉपिक आ जाता है दोस्तों nursing audit. अब nursing audit क्या होता है दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये भी एक नर्स के तौर पर आपको पता होना चाहिए। तो nursing audit क्या होता है, method which systematically examine the quality of nursing care, ठीक है। तो सिस्टमेटिकली कैसे आप एग्जामिन करोगे क्वालिटी ऑफ नर्सिंग केयर, यानी कि आपकी जो केयर है, जो आप केयर सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं वो कितनी उसमें क्वालिटी है, या उसमें क्वालिटी बहुत ज़्यादा कम तो नहीं है, या आप अच्छे से उस चीज़ को परफॉर्म कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं। उसके अलावा nursing audits evaluate the nursing functions to help to appraise and improve the quality of patient care, ठीक है, as per the standards and criteria laid down by the expert, ठीक है। तो क्या कह रहा है, nursing audit क्या करती हैं दोस्तों, इवेल्युएट करती हैं नर्सिंग फंक्शन को, जिससे कि दोस्तों अप्रेज किया जा सके और इम्प्रूव किया जा सके the quality of patient care को, ठीक है। किसके according, as per the standard, यानी कि जो भी स्टैंडर्ड आप फॉलो कर रहे हैं उन स्टैंडर्ड को फॉलो करते हुए nursing audit से दोस्तों आप इवेल्युएट कर पाते हैं नर्सिंग के फंक्शन को, साथ ही साथ दोस्तों आप इम्प्रूव कर पाते हैं अपनी क्वालिटी ऑफ पेशेंट केयर को।
उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर nursing audit कमेटी होता है जो कि सारी चीज़ों को ओवरलुक करता है। Audit committee is needed to establish criteria and process for quality assurance, ठीक है, and to evaluate care, make recommendation and do follow up, ठीक है। तो ऑडिट कमेटी की ज़रूरत कब होती है दोस्तों? जिसकी ज़रूरत होती है एक क्राइटेरिया को इस्टेब्लिश करने में, प्रोसेस को इस्टेब्लिश करने में जिससे कि आप क्वालिटी एश्योरेंस को कर पाएँ, और केयर को इवेल्युएट करने में, ठीक है। साथ ही साथ किस तरीके से कब आपको रिकमेंडेशन करनी चाहिए, कब आपको फॉलो अप करने चाहिए, तो इस चीज़ को दोस्तों आप ऑडिट कमेटी से जान सकते हैं। ऑडिट कमेटी दोस्तों आपको ये आइडिया देती है कि आपको क्या रिकमेंडेशन लानी चाहिए और कब आपको फॉलो अप या किस तरीके से फॉलो अप आपको करना चाहिए। तो ये दोस्तों चीज़ें आप सीख पाते हैं नर्सिंग कमेटी से या नर्सिंग कमेटी की हेल्प से दोस्तों आप ये चीज़ें जान पाते हैं। तो ये हो जाता है दोस्तों आपका nursing audit, जो कि आप समझ सकते हैं इन सभी हेडिंग से। तो दोस्तों ये था टॉपिक हमारा nursing audit का। तो इसी के साथ दोस्तों वीडियो आज का हमारा ये समाप्त होता है, जिसमें हमने बात की दो टॉपिक के बारे में। अगले वीडियो में दोस्तों बात करेंगे norms of staffing and teacher student relation के बारे में as per Indian nursing council. तो दोस्तों ये भी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है और दोस्तों हमारा आखिरी टॉपिक रहेगा इस सीरीज़ का। तो अगर आप इस पूरी सीरीज़ को ख़त्म करना चाहते हैं then do subscribe to the channel अगर आपने अभी तक नहीं किया है। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है। और दोस्तों जो भी हमारी पुरानी वीडियो है उनको आप जब तक देख सकते हैं, क्योंकि ये टॉपिक दोस्तों आपको मिलेगा नेक्स्ट मंडे या फिर नेक्स्ट ट्यूसडे में। तो तब तक के लिए दोस्तों जुड़े रहिए हमारे चैनल Hospital Naukri के साथ, क्योंकि और भी अदर टॉपिक्स पर हम वीडियोस लेकर आते रहते हैं। तो आपका एग्जाम प्रिपरेशन होता रहेगा ईजिली घर पर बैठे बिना किसी खर्चे के।